Good morning students. So this is our second lecture. So we are going to start with कल हमने जैसे पढ़ा था कि जीन जो होता है वो प्रोटीन सिंथेसिस करता है मतलब प्रोटीन बनाता है और जो प्रोटीन हमारे कैरेक्टर्स को डिराइव करता है कि हम कैसे दिखेंगे, कैसे हमारा हमारा बाल कैसा होगा, कर्ली होगा, स्ट्रेट होगा, ठीक है, जो भी होगा। तो ये सारी चीज़ें हमें जीन से हमें कैरेक्टर्स मिलते हैं, ठीक है। अब ये जो जीन होता है वो क्या होता है, तो आपने देखा होगा डीएनए का जो स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से जो होता है, उसका जो एक सेगमेंट होता है, ये सेगमेंट क्या होता है, जीन, ठीक है, उस सेगमेंट को हम जीन कहते हैं। अब ये जो जीन होता है वो हमारे बॉडी में जो हमारे कैरेक्टर को ट्रांसफ़र करता है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो जीन से पहले क्या बनता है, आरएनए बनेगा, आरएनए से प्रोटीन बनता है और प्रोटीन हमारे बॉडी में कैरेक्टर्स को डिराइव करता है। So DNA produce protein with the help of RNA और इस प्रोसेस को क्या कहते हैं हम, सेंट्रल डोगमा। हमने कल ही पढ़ा था कि सेंट्रल डोगमा क्या होता है। आपको यहाँ पे देखो सीक्वेंस में कुछ कोड्स दिख रहे होंगे, ठीक है, ए टी जी सी, तो ये क्या होते हैं, इनके नाम होते हैं एडी एडीनाइन होता है ए से, टी से थायमिन होता है, सी से साइटोसिन होता है और जी से ग्यूनिन होता है, ठीक है। तो ये कोड्स भी आप याद कर लोगे। अगेन हम कहाँ पे थे, ये हो गया था evidence of evolution. Types of RNA, इसमें आरएनए भी था। आरएनए कितने टाइप के होते हैं, एक देखिए यहाँ पे दिख रहा है आपको, एक एमआरएनए है, एक टीआरएनए है और एक आरआरएनए होता है, ठीक है। तो एमआरएनए क्या होता है, मैसेंजर आरएनए, ठीक है। मतलब मैसेंजर आरएनए क्या होता है, वो डीएनए से कोड को, कोड जो होते हैं हमारे यहाँ पे जो कोड थे टी ए सी जी, इस कोड को लेकर जाते हैं राइबोसोम्स के पास टू प्रोड्यूस प्रोटीन। वहाँ पे प्रोटीन बनाने के लिए वो कोड को ट्रांसफ़र करते हैं। तो carries code from DNA to ribosomes for protein synthesis. Then again उसमें एक आर एन आर एन ए होता है, that is ribosomal R N A. ये क्या काम करते हैं, ये अमाइनो एसिड बनाने के लिए टी आर एन ए के पास जो स्पेसिफिक मटेरियल होता है वो उसको लेकर जाते हैं, मतलब एम आर एन ए का ही काम करते हैं। तो असेंबल्स अमाइनो एसिड्स, जो आर आर एन ए होता है अमाइनो एसिड बनाने का काम करता है। टी आर एन ए से स्पेसिफिक ऑर्डर जो भी होंगे वो एम आर एन ए तक लेके जाएंगे, ठीक है। तो made the R N A by nucleotides nucleus. और उसके बाद होता है T R N A, that is transfer R N A. यहाँ कॉर्नर में आपको दिख रहा होगा, T R N T R N A, ये होता है ट्रांसफ़र आर एन ए, जो सिर्फ ट्रांसपोर्ट का काम करते हैं। जो आर आर एन ए ने किया कि वो अमाइनो एसिड बनाने के लिए जो प्रोटीन का जो मैसेज होता है वो लेकर जाएंगे एम आर एन ए के पास। तो टी आर एन ए जो होता है ट्रांसफ़र आर एन ए, सिर्फ उनका ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है। तो transport specific amino acid to the ribosomes for protein synthesis. Protein synthesis करने के लिए जो मैसेज होगा वो मटेरियल उनको वहाँ पे वो लेकर जाएंगे, ठीक है। इसके बाद हम आ जाते हैं कार्बन कंजम्पशन। आपको पता होगा कि जैसे कि अभी हम ये कैसे पता करते हैं कि डायनासोर्स को मरे हुए करोड़ों वर्ष हो गए, ठीक है, बहुत काफ़ी टाइम हो गया है। तो ये हमको पता कैसे चलता है कि इनको इतने साल, मतलब कोई भी बॉडी कितने टाइम पहले मरी है उसका टाइमिंग हम कैसे पता करते हैं। तो किसी भी बॉडी का एज पता करने के लिए जो सिस्टम होता है, जो प्रोसेस होता है, उसे कहते हैं कार्बन डेटिंग, ठीक है। अभी कार्बन डेटिंग, कार्बन डेटिंग होता क्या है? सिंपल है, आप सबको पता होगा कि हमारे इन्वायरमेंट में कार्बन्स अवेलेबल हैं, ठीक है। तो एक सी ट्वेल्व होता है और एक सी फोर्टीन होता है, कार्बन ट्वेल्व और कार्बन फोर्टीन, जो कंटिन्यूसली हमारे एनवायरनमेंट में प्रोड्यूस होता रहता है, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल आप देख लो कि जैसे कि हम एग्जांपल लेते हैं, कोई एक गाय है, वो डेली घास चरने जाती है, ठीक है। तो वो अल्टीमेटली कार्बन को कंज्यूम करती है। कैसे करती है? क्योंकि आप सबको पता होगा कि जो प्लांट्स हैं अपना फूड प्रिपेयर करने के लिए क्या यूज़ करते हैं, कार्बन डाइऑक्स-, कार्बन डाइऑक्साइड यूज़ करते हैं। तो सी जो होता है हमारे एनवायरनमेंट में ऑक्सीजन भी है और कार्बन भी है। सी फोर्टीन और ऑक्सीजन का दो मॉलिक्यूल्स को मिला करके सी ओ टू बनेगा और वो यूज़ करते हैं वो लोग अपने फूड प्रिपरेशन के लिए, ठीक है। तो सी ट्वेल्व और सी फोर्टीन हमारे सभी प्लांट्स में अवेलेबल होते हैं, मतलब जितने भी ग्रीन प्लांट्स हैं उनमें C twelve and C fourteen is available. अब गाय जो आएगी उस घास को चरती है, या जो भी घास खाने वाले लोग हैं वो सारे प्राणी सारे जानवर वो कंज्यूम करते हैं। अब इसके बाद उनके बॉडी में सी ट्वेल्व और सी फोर्टीन डेली जाता है, मतलब वो डेली घास चरेंगे तो उनके बॉडी में उनके अंदर सी ट्वेल्व और सी फोर्टीन डेली जाएगा, तो वो बैलेंस बना रहता है, ठीक है। वो कभी कम नहीं होगा क्योंकि वो दोनों चीज़ों को कंज्यूम कर रहे हैं, डेली के डेली जा रहे हैं, तो तब तक तो उनकी बॉडी में कंटिन्यू है। लेकिन जब वो एनिमल, जब वो प्राणी डेथ हो जाता है, तब उनके अंदर जो सी ट्वेल्व है, सी फोर्टीन है, वो सी ट्वेल्व जो होता है, सी फोर्टीन जो होता है वो रेडियो एक्टिव होता है, ठीक है, वो बहुत जल्दी रेगुलेट होगा।
तो जब तक वो एनिमल ज़िंदा रहेगा तब तक उसके अंदर C twelve and C fourteen जो होता है उसका जो रेशियो होता है वो कांस्टेंट होता है, इक्वल होता है। मतलब C C twelve is equal to C fourteen वो इक्वल बना रहेगा। लेकिन इन डेड एनिमल क्या होता है, the ratio between C twelve and C fourteen changes continuously. जब वो एनिमल डेथ हो जाएगा तो उसके अंदर जो सी ट्वेल्व और सी फोर्टीन होता है वो वो कंटिन्यूसली क्या होता है, चेंज होता रहता है। तो इससे क्या होगा, जब से जैसे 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 वो एनिमल डेथ होने के बाद जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ता है, टाइम पास होता है, तो जो डेड एनिमल के बॉडी में जो रेडियो एक्टिव सी ट्वेल्व हो, सी फोर्टीन जो होता है वो उसका रेशियो और C twelve C fourteen at the time of जब हम उसको चेक कर रहे होंगे उस टाइम पे उसके बॉडी में कितना प्रेजेंट है, इससे हम ये पता लगा लेते हैं कि उस एनिमल को मरे हुए कितना समय हुआ है, मतलब उसकी एज क्या रही होगी, वो कितने टाइम पहले वो मरा होगा। और इस प्रोसेस को हम कहते हैं कार्बन डेटिंग, ठीक है, कार्बन डेटिंग मेथड। तो जब ये एज पता करने के लिए जो प्रोसेस होता है that is called carbon dating. अब यहाँ पे आपको एक इमेज दिख रही होगी, structure of ground level and fossils. Fossils क्या होता है? फॉसिल्स का मतलब होता है कि जो एनिमल, देखो आपको बताते हैं, जब एनिमल मर जाते हैं या फिर काफ़ी समय पहले जो भी एनिमल या जो भी प्लांट्स डेथ हो जाते हैं तो वो ज़मीन में उसके कुछ प्रिंट्स पड़े होते हैं, ठीक है, कुछ उसके अवशेष जो होते हैं बचे जा बच जाते हैं जो ज़मीन के अंदर दबे हुए पड़े होते हैं। दैट पार्टी दैट पार्टिकल या that things is called as fossils, ठीक है, तो उसको हम फॉसिल कहते हैं। अब ये ग्राउंड लेवल आप देखेंगे, इसमें सबसे नीचे जो दिया है ये वर्टिब्रेट्स है, उसके बाद रेप्टाइल्स है, उसके बाद बर्ड्स एंड मैमल्स है। मतलब जो सबसे पहले मरे थे, जो सबसे पहले ज़मीन के अंदर दबे हुए थे, दैट इज़ वर्टिब्रेट, इनवर्टिब्रेट थे। और उसके बाद धीरे धीरे क्या हुआ, उनके बाद जो दूसरी जनरेशन आई रेप्टाइल्स के, तो वो वर्टिब्रेट के कॉलम में आते हैं, ठीक है। तो इससे हमें ये समझ में आता है कि जो पहले मरे थे वो हमेशा ज़मीन के एकदम नीचे थे, मतलब वो सिंपल ऑर्गेनिज्म, और एक जो second birds and mammals and reptiles हैं वो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिजम्स हैं, ठीक है। अब ये कैसे पता चलेगा कि वो पहले मरे थे इसलिए वो नीचे हैं और जो बाद में मरे हैं वो ऊपर हैं? तो हमने पहले ही पढ़ लिया है कि हमने कार्बन डेटिंग से हम ये पता कर सकते हैं कि वो ऑर्गेनिजम्स पहले उनकी डेथ हुई थी इसलिए वो ज़मीन के सबसे नीचे दबे हुए हैं, और जो ऊपर वाले हैं जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिजम्स हैं वो लोग बाद में मरे हैं, इसके लिए उनकी डेड बॉडी कहाँ पे है, ऊपर की साइड में है, ठीक है। और इसे कहते हैं पैलेंथोलॉजिकल एविडेंस, ठीक है। So it seems that the vertebrates have been originated from the invertebrates. तो जितने भी वर्टिब्रेट्स एनिमल्स हैं, वर्टिब्रेट्स ऑर्गेनिजम्स हैं, वो किससे ओरिजिनेट हुए हैं, इनवर्टिब्रेट्स से, ठीक है।
इसके बाद हम आ जाते हैं यहाँ पे कनेक्टिंग लिंक्स। तो ये कनेक्टिंग लिंक क्या होता है, ठीक है। So some plants and animals show some morphological characters by which they can be related relate to the different groups, hence they are called as connecting link. मतलब उनके बीच में एक कनेक्शन होता है, ठीक है, that is called connecting link. Morphological evidence मतलब मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर का मतलब होता है कि जो कैरेक्टर्स, जो ग्रुप हमारे पास बाहर के जो एक, तो जो प्लांट्स होते हैं, जो एनिमल्स हैं, उनके जो मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स होते हैं उनको हम किसी दूसरे ग्रुप से रिलेट कर सकते हैं, तो उस रिलेट करने वाली जो प्रोसेस होती है that is called connecting links. अब ये कनेक्टिंग लिंक्स को हम कैसे एलेबोरेट करेंगे वो हम देखते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे एक एनिमल होता है जो दूसरे दो एनिमल्स के कैरेक्टर्स को दिखाता है, उस पर्टिकुलर ऑर्गेनिजम्स को, उस पर्टिकुलर एनिमल को हम कहते हैं कनेक्टिंग लिंक। मतलब एक कोई एक एनिमल होगा, वो एनिमल एक दो अलग-अलग कैरेक्टर्स, दो अलग-अलग एनिमल्स के बीच में कनेक्टिंग लिंक्स होगा। मतलब उसके कैरेक्टर्स जो होंगे वो उन दोनों के बीच में जो कैरेक्टर्स होंगे वो दोनों कैसे होगा, सेम होगा, उनके बीच का एक कनेक्शन होगा, मतलब उसको कहेंगे कनेक्टिंग लिंक्स। अब यहाँ पे आपको देख रहा होगा, यहाँ पे एक इमेज दिया है तीन, इसमें पेरीपेटस है, ठीक है। तो पेरीपेटस क्या है, वो एक कनेक्टिंग लिंक है एनिलिडा और अर्थोपोडा के बीच में, ठीक है। ये जो पेरीपेटस है वो उसके दोनों के बीच का लिंक है। अब कैसे है वो भी हम उसको पढ़ेंगे अभी। तो जो पेरीपेटस है वो एनिलिडा और अर्थोपोडा के बीच का जो है कनेक्टिंग लिंक है। अब वो उनके बीच का कनेक्टिंग लिंक कैसे होगा, तो पेरीपेटस के बॉडी के ऊपर आप देखिए कुछ सेगमेंट्स आपको दिख रहे होंगे, सेगमेंटेड बॉडी है, ठीक है। मतलब ये जो सेगमेंटेड बॉडी है, आप अर्थवर्म देखे होंगे आपने, अर्थवर्म, अर्थवर्म का भी ऊपर का जो बॉडी होता है वो सेगमेंटेड बॉडी होता है। और आपने कॉकरोच भी देखा होगा, कॉकरोच के ऊपर भी जो उनका जो बॉडी का ऊपर का लेयर होता है वो भी कैसा होता है, एक सेगमेंटेड बॉडी होती है उनके भी, ठीक है। तो अर्थवर्म जो है वो एनिलिडा में आता है और कॉकरोच जो होता है वो अर्थोपोडा में आता है। तो उन दोनों के बीच का कनेक्टिंग लिंक कौन है, पेरीपेटस, सॉरी। हम्म। तो उनकी जो बॉडी है वो सेगमेंटेड होती है और दोनों का क्या होता है, उनका जो लेयर होता है ऊपर का जो स्किन होता है वो बहुत ही थिन होता है, थिन क्यूटिकल, ठीक है। दोनों का जो स्किन होता है वो बहुत ही पतला होता है, बहुत ही पतला होता है। और पेरिपोडियल लिंक ऑर्गन उनके दोनों की देखो, इसके भी बीच में इसके पैर जो दिख रहे हैं आपको, छोटे-छोटे पैर दिख रहे होंगे, वैसे ही पैर किसको होते हैं, अर्थवर्म को भी, अर्थवर्म को भी ऐसे छोटे-छोटे पैर होते हैं, ठीक है। तो ये हो गया उनके बीच का connecting link, peripatus is connecting link between this earthworm and cockroach.
कॉकरोच कैसा होता है कि वो ट्रैकियल रेस्पिरेशन होता है और इसका, और ये जो पेरीपेटस है उसका भी open tracheal track circulatory system होता है, इनका भी सर्कुलेटरी सिस्टम ओपन होता है और कॉकरोच का भी। हम कैसे, हमारा जो रेस्पिरेशन होता है वो एक पर्टिकुलर ऑर्गन के थ्रू होता है, लेकिन जो कॉकरोच होते हैं ये अपनी पूरी बॉडी से रेस्पिरेशन करते हैं, मतलब ये उनका जो ऊपर का लेयर होता है वहाँ से उनका रेस्पिरेशन होता है कंप्लीट बॉडी से। और जो पेरीपेटस होता है उसका भी जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है वो ओपन होता है, ठीक है। तो ये उनके बीच का कनेक्टिंग लिंक हो, लिंक हो गया। तो peripatus is connecting link between this earthworm and cockroach, मतलब एनिलिडा एंड आर्थ्रोपोडा। ये डेफिनेशन आप लिख लोगे, peripatus is a connecting link between Annelida and Arthropoda, ठीक है। उसके बाद हम आ जाते हैं रेप्टाइल्स पे और मैमल्स पे, ठीक है। तो ये इनका बीच का जो कनेक्टिंग लिंक होगा वो ये डकबिल प्लेटर प्लेटपस, ठीक है, ये उनके बीच का कनेक्टिंग लिंक होगा। लेकिन ये उनके बीच का कनेक्टिंग लिंक कैसे होगा? हाँ, रेप्टाइल्स में जैसे कि हम स्नैक्स को ले लेते हैं और मैमल्स में हम गाय ले लेते हैं, ठीक है, कुछ भी लेते हैं। तो डकबिल प्लेपट प्लेटपस को कैसे कनेक्ट करेंगे हम देखेंगे इसको भी। तो आपको पता होगा कि जो स्नेक्स होते हैं वो एग ले करते हैं, ठीक है, और ये जो डकबिल होता है वो भी एग ले करते हैं। और मैमल्स को आपको पता है मैमरी ग्लैंड होता है, और मैमल्स में हेयर्स बहुत ही होते हैं, तो इसमें भी हेयर होते हैं और मैमरी ग्लैंड होता है। तो डकबिल जो होता है वो किसके बीच का कनेक्टिंग लिंक है? रेप्टाइल्स और मैमल के बीच में जो कनेक्टिंग लिंक है वो डकबिल प्लेटपटस है, ठीक है। अब ये लंग फिश क्या होता है? लंग फिश जो है उसके अंदर लंग्स होते हैं, ठीक है। So lung fish perform respiration with the help of lungs, ठीक है, irrespective of being a fish. Fish तो ऑलमोस्ट आपको सबको पता होगा कि फिश जो होते हैं वो पानी में अपना रेस्पिरेशन करते हैं, बट पानी से रेस्पिरेशन करते हैं डायरेक्टली। बट ये जो डक लंग फिश होता है ये अपना रेस्पिरेशन पानी के बाहर आकर ये क्या करते हैं, रेस्पिरेशन करते हैं, क्योंकि इनके पास लंग्स होते हैं। तो इनके बीच का जो कनेक्टिंग लिंक हो गया वो क्या हो गया, एम्फीबियंस। एम्फीबियंस क्या होता है? एम्फीबियंस मतलब होता है कि जो एनिमल्स पानी में भी रहते हैं और, और इस पे अर्थ पे भी रहते हैं, ठीक है। तो ये लंग फिश किसके बीच का एग्जाम्पल है, कनेक्टिंग लिंक है फिश और एम्फीबियंस। एम्फीबियंस मतलब जो पानी के बाहर भी रहते हैं और पानी के अंदर भी रहते हैं। तो ये जो लंग फिश होता है वो connecting link between fish and ma'am amphibians, दोनों के बीच का कनेक्टिंग लिंक हुआ है। अब हम देखेंगे यहाँ पे एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस। तो एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस में क्या होता है कि सिमिलैरिटीज़ इन इनिशियल, जो उनका इनिशियल सिमिलैरिटीज़ है, इनिशियल स्टेज है, देखो ऊपर का पूरा का पूरा जो पार्ट है वो आपको सेम दिख रहा होगा। दिखाता हूँ मैं आपको, देखिए ये जो पार्ट है ये सबका सेम है, ठीक है, और ये जो पार्ट है थर्ड स्टेज जो है वो सभी का अलग है, फिश का अलग है, सैलामेंडर का अलग है, टोर्टोइज का अलग है, chicken, pig, cow, rabbit and man. मतलब इनका कैसा है कि जो ओरिजिन हुए हैं वो सेम एनिमल्स थे, सेम चीज़ें इनकी, सेम, अ, सिस्टम दिखता था इनका ओरिजिन जो है। सिमिलैरिटीज इन इनिशियल स्टेज, जो उनका इनिशियल स्टेज था डेवलपमेंट का एम्ब्रियो का, वो indicates common origin for the all organisms, ठीक है। जितने भी एनिमल्स थे उनका जो ओरिजिन था, जहाँ से वो आए हैं, वो कैसा था, सेम था। इसके लिए देखो ये पूरे के पूरे सेम दिखते हैं, है ना। बाद में उनका जो डेवलपमेंट होता है तो वो डिफरेंट हो जाते हैं। Got it. अब यहाँ हम आते हैं Darwin's theory of natural selection. ये होता क्या है नेचुरल सिलेक्शन, और इन्होंने एक बुक लिखी थी ओरिजिन ऑफ स्पीशीज, जहाँ पे ये सभी स्पीशीज़ के बारे में लिखते हैं। तो डार्विन ने कहा सबसे पहले कि जो जितने भी ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं, वो लोग क्या करते हैं, रिप्रोड्यूस प्रोलिफिकली। मतलब ये कभी भी आप देखोगे ये जितने भी, अ, एनिमल्स होंगे वो बहुत ज़्यादा बच्चे ले करते हैं। तो उन्होंने सबसे पहले कहा कि जितने भी ऑर्गेनिजम्स होते हैं दे रिप्रोड्यूस प्रोलिफिकली। प्रोलिफिकली मतलब वो बहुत ही ज़्यादा बच्चे प्रोड्यूस करते हैं। क्यों करते हैं? ताकि वो अपने वंश को क्या कर सकें, आगे बढ़ा सकें। इसलिए उनके जो बच्चे होते हैं वो तीन चार पाँच छः, आपने देखा होगा डॉग्स के भी कितने सारे बच्चे एक साथ पैदा करते हैं वो लोग, है ना। बिल्ली भी होती है, जो डक्स होते हैं उनके भी बहुत सारे बच्चे एक साथ पैदा होते हैं। तो वो अपने वंश को क्या करना चाहते हैं, आगे बढ़ाना चाहते हैं, इसीलिए वो प्रोलिफिकली बच्चों को प्रोड्यूस, रिप्रोड्यूस करते हैं। फिर आप यहाँ पे देखेंगे all organisms compete with each other in life threatening manner. Life threatening manner मतलब हर इंसान, हर जो एनिमल्स होते हैं, ऑर्गेनिजम्स होते हैं, वो एक दूसरे से फाइट करते हैं अपने आप को सर्वाइव करने के लिए। लाइफ थ्रेटनिंग मैनर मतलब अपने बचाव के लिए वो लोग फाइट करते हैं, लड़ाई करते हैं। लड़ाई क्यों करते हैं? लड़ाई करने का रीज़न क्या होता है? आपने देखा होगा बहुत बार जंगलों में या फिर हमारे यहाँ पे आसपास में भी देखा होगा आपने कि कुछ एनिमल्स आपस में फ़ाइट करते हैं। वो क्यों करते हैं? सिंपल है, फूड के लिए करते हैं, शेल्टर के लिए करते हैं, रहने की जगह, खाने के लिए मारा मारी करते हैं वो लोग, ठीक है। अपने शेल्टर रहने के लिए अपने लिए जगह ढूंढते हैं, इसके लिए उसके लिए फाइटिंग होती है। मेटिंग के लिए फाइटिंग होती है क्योंकि उनको जगह चाहिए होता है टू रिप्रोड्यूस देयर सेल्फ, उनको रिप्रोड्यूस करना होता है, तो इसके लिए उनको क्या चाहिए होता है, इसीलिए वो क्या करते हैं, फाइटिंग करते हैं। So, so all organisms, all organisms compete with each other in life threatening manner, ठीक है। सो डार्विन ने कहा था कि ये पहला पॉइंट उन्होंने कहा था कि जितने भी ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बच्चों को रिप्रोड्यूस करते हैं अपने वंश को आगे बढ़ाने के लिए, और उसके बाद ये आपस में दूसरे एनिमल जो होते हैं वो फाइट करते हैं कि ताकि वो सर्वाइव कर सकें इस अपने इस एनवायरनमेंट में, उनको खाना मिल सके, रहने के लिए घर मिल सके। अभी कैसा होता है, कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जिनको अपने प्रोटेक्शन के लिए वो एक स्पेसिफिक कैरेक्टर, आपने देखा होगा एक वाइट रैट आता है, वाइट चूहा होता है सफ़ेद, और एक ब्राउन वाला होता है, ठीक है। अगर इनको रेगिस्तान में हम छोड़ दें, ठीक है, किसी भी डेजर्ट में हम छोड़ दें, तो वहाँ पे कौन सा वाला चूहा जल्दी दिखेगा? वाइट वाला। तो उसको इजीली कोई भी देख करके, जैसे ईगल माउस को, चूहे को खाता है, रैट को, ठीक है, तो वो उसको उठा कर लेकर जा सकता है। बट जो ब्लैक वाले होंगे उनको वो लोग दिखाई नहीं देंगे रेत में, ठीक है। तो मतलब वो उनका एक स्पेसिफिक कैरेक्टर है, है ना। तो यहाँ पे आप दिखा दिया है, देख ले सक-, देख सकते हैं आप लोग कि in this competition only those organisms sustained which shows the modification essential for winning the competition. Competition को जीतने के लिए एक मॉडिफिकेशन, मतलब वो अपने आप को मॉडिफाई करते हैं। उनका कलर कैसा है, ब्राउन है, ब्लैक है, जो भी है, ठीक है। तो उससे वो क्या होता है, दिखाई नहीं पड़ते हैं रेत के अंदर, और वो वही कैरेक्टर अपने आगे वाले जो जनरेशन आती है उसको वो वही कैरेक्टर के साथ कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। However beside this natural selection also plays an important role because natural selection, nature selects only those organisms which are fit to live and rest perish, uh, perish. मतलब जो लोग यहाँ पे फिट हैं वही यहाँ पे रहने के लिए कैपेबल हैं, जो अनफिट है वो यहाँ पे रहने लायक रहने, रह नहीं सकते, क्योंकि उन अगर वो फाइट होगी तो वो तो चले जाएंगे, उनको तो मार दिया जाएगा। तो जो फिट एंड फाइन होगा वही यहाँ पर सर्वाइव कर सकता है कंटिन्यू, ठीक है। तो ये डार्विन ने कहा था। फिर सबको पता है कि जब भी कोई थ्योरी आती है तो उसके पीछे कोई ना कोई एक दूसरा एक साइंटिस्ट आएगा जो उसको वापस से कहेगा कि ये ऐसा है, इसमें गलतियां हैं। तो इसके भी थ्योरी में कुछ ड्रॉबैक्स निकले थे, कुछ पॉइंट्स जो थे निगेटिव निकले। तो हम इसको पहले एक बार रिपीट कर लेंगे कि only those organism sustain which shows the modification essential for winning the competition और sustaining and select organisms can perform reproduction and thereby give rise to new species with their own characters, own specific character. वो अपने कैरेक्टर के साथ उसको वापस से कंटिन्यू करते हैं, आगे बढ़ाते हैं। अब इनके बीच में देखो, Darwin's theory of natural selection was widely accepted, बहुत लोगों ने उसको एक्सेप्ट किया। बट फिर भी क्या हुआ कि however some objection were taken raised against this theory, उसके अगेंस्ट कुछ ऑब्जेक्शंस क्रिएट किए गए। पहला था natural selection is not only the factor responsible evolution, है ना। देखो यहाँ पे ठीक है। Natural selection is not only the factor responsible for evolution. सही बात है, म्यूटेशन भी कोई चीज़ होती है, सिर्फ रिस्पॉन्स एवोल्यूशन ही रिस्पॉन्सिबल नहीं होता। फिर डार्विन ने कहा, doesn't Darwin doesn't mention की explanation about useful and useless modification. उन्होंने यूजफुल और यूजलेस मॉडिफिकेशन को भी क्या नहीं किया, मेंशन नहीं किया। एंड उन्होंने और एक चीज़ एक्सप्लेन नहीं किया कि स्लो एंड एब्रप्ट चेंजेस जो होता है, स्लो प्रोसेस जो होता है, स्लो स्लो चेंजेस जो होते हैं, वो भी उन्होंने कोई भी एक्सप्लेनेशन नहीं किया। So there is no explanation about slow changes and abrupt changes, मतलब जो धीरे धीरे जो चेंजेस आते हैं, हमने देखा होगा म्यूटेशन से चेंजेस होते हैं कंटिन्यूसली एक wide long period of time के बाद, तो वो भी उन्होंने मेंशन नहीं किया था। इसके लिए उनकी थियरी को क्या किया गया, ऑब्जेक्शन लिया गया कि ये ऐसा नहीं हो सकता। ओके।